Hello everyone, welcome to my channel. तो आज मैं बनाऊंगी एक सिरप जिससे कि हम बहुत अच्छी सी 2-3 तरह की ड्रिंक बना सकते हैं। तो आज मैं बनाऊंगी jeera Syrup, जो कि हम पहले से ही बना के रख सकते हैं और काफ़ी टाइम के लिए स्टोर कर सकते हैं। तो आप इसके लिए देख रहे हैं मैंने लिए कुछ मसाले, जीरा, सौंफ, ये लिए अजवाइन बहुत ही कम मात्रा में, और बिल्कुल थोड़ी सी हमने जो है वो लिया है मेथी दाना, क्योंकि मेथी दाना कड़वा तो बहुत ज़्यादा यूज़ ना करें। ये लिए धनिया के बीज या साबुत धनिया। इसी के साथ ये लिए 9-10 लौंग, 15-20 के करीब लिए काली मिर्च और 3-4 लिए मैंने हरी इलायची, जिन्हें तोड़ लिया है ताकि इसकी खुशबू अच्छे से मसाले के अंदर आ जाए। तो यहाँ पे 4 चम्मच मैंने जीरा लिया है। तो सबसे पहले हमने गैस ऑन कर दिया और उसके ऊपर कढ़ाई रख दी है और उसके अंदर डाल दिया ये सारे मसाले। और यहाँ पे मैंने गैस को लो रखा हुआ है क्योंकि हमें इन मसालों को लो गैस पे ही रोस्ट करना है, बिल्कुल भी गैस को तेज़ ना करें। तो जितने भी हमने इसके अंदर जो मसाले डाले हैं वो डाइजेशन के लिए, हाजमे के लिए बहुत ही बढ़िया हैं। तो इस त्योहारी सीज़न में आप इस तरह का ये जो सिरप है बनाकर पहले से ही रख सकते हैं और जब भी कुछ हैवी खाना खा लें या कुछ रिफ्रेशिंग सा पीने का मन करे तो आप इस सिरप से आप jeera Soda, जीरा नींबू पानी या इनो जीरा बनाकर पी सकते हैं। और बहुत ही जल्दी से ये जो है सिरप अगर आपके पास बनी हुई है तो ये सारे ड्रिंक बनकर तैयार हो जाते हैं। सिर्फ 2 चम्मच सिरप डालिए और ऊपर से ये चीज़ें मिलाइए तो आपका सिरप, आपका जो ड्रिंक है बढ़िया सा बनकर तैयार हो जाता है। तो 2.5 से 3 मिनट तक हमें इन मसालों को लो गैस पे ही सेकना है। ये ध्यान रखना कि गैस बिल्कुल स्लो होनी चाहिए। तो आप देख रहे हैं कि 2.5-3 मिनट हो चुके हैं और मसालों का कलर भी अब थोड़ा सा चेंज हो गया है। और गैस को अब इस टाइम पे मैंने यहाँ पे बंद कर दिया और अब इस मसालों को हिलाते हुए मैं बिल्कुल अच्छे से ठंडा कर लूँगी, क्योंकि जब तक ये मसाले ठंडे नहीं होंगे हमें इन्हें नहीं पीसना चाहिए। हमें ठंडे होने के बाद ही इन मसालों को पीसना है। आप चाहें तो किसी प्लेट में निकाल कर भी इन्हें ठंडा कर सकते हैं। तो बिल्कुल जब मसाले जब तक ठंडे नहीं होंगे मैं इन्हें हिलाती रहूँगी। तो आप देख रहे हैं मसाले ठंडे हो गए। अब इसे हम एक मिक्सचर ग्राइंडर जार में डाल लेंगे और उसके अंदर इसे पीस लेंगे। तो पीसते हुए भी आपको ध्यान रखना कि मिक्सी को लगातार ना चलाएं। तो आप देख रहे हैं मैंने इसे अभी पीस लिया। तो आप देख रहे हैं कि बिल्कुल बारीक इसका पाउडर नहीं बनाया, दरदरा सा ही हमने मसालों को पीसा। ये ध्यान रखें कि मसालों का बारीक पाउडर ना बनाएं, इसीलिए मिक्सी को लगातार ना चलाएं। इधर गैस पे मैंने दोबारा से कढ़ाई चढ़ा दी और इसके अंदर मैंने डाल दिया 1 गिलास पानी। तो यहाँ पे मैं 1.5 गिलास पानी का यूज़ करूँगी। 1 गिलास मैंने डाल दिया और आधा गिलास पानी जो है वो मैंने मिक्सी में डाल दिया है, क्योंकि मिक्सी के अंदर बहुत सारे जितने भी मसाले थे पीसते हुए लग गए हैं, तो उन्हें धोकर हम इसके अंदर मिक्स कर लेंगे। तो मिक्सी को मैंने धो लिया और उसका पानी जो था आधा गिलास वो भी कढ़ाई के अंदर डाल दिया है। अब इस पानी को हम अच्छे से उबाल लेंगे। तो पानी अब उबल गया है, इसके अंदर हम डालेंगे जो मसाले हमने पीस कर रखे हुए थे।
और अब इसे दोबारा से उबाल लेंगे। मसाले डालने के बाद हिलाते हुए बहुत अच्छे से हमें इसे पीसना है, उबालना है। तो जितना अच्छे से हम इसे उबालेंगे, इसका जो पानी है, पानी की मसालों की जो खुशबू है पानी के अंदर आ जाएगी, हमारे सिरप के अंदर आ जाएगी। इसी के साथ यहाँ पे लिए मैंने 250 ग्राम के करीब चीनी। 1.5 गिलास पानी में मैं 250 ग्राम यानी 400 ml के करीब पानी था, तो उसके अंदर मैंने 250 ग्राम यहाँ पे चीनी मिक्स कर दी है। चीनी आप बाद में भी कम ज़्यादा बनाते हुए अगर आपको लगे नमक चीनी तो बाद में भी थोड़ा सा मिक्स कर सकते हैं। अब उसके बाद मैंने 3-4 मिनट तक पानी को बहुत अच्छे से चीनी पानी को उबाल लिया। अब इसके अंदर मैं डालूंगी कुछ मसाले। तो सबसे पहले मैं इसके अंदर डालूंगी 1 चम्मच के करीब जो है कि अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर से इसका टेस्ट काफ़ी खट्टा तीखा सा हो जाएगा, मीठा तीखा मीठा जो टेस्ट होता है। इसी के साथ यहाँ लिया मैंने 2 चम्मच के करीब लिया चाट मसाला, 1.5 से 2 चम्मच। तो इसमें आप जो है अमचूर और चाट मसाला दोनों का यूज़ करें। इसी के साथ यहाँ पे मैंने लिया है 2 चम्मच काला नमक। तो आपके पास अगर काला नमक है तो वही यूज़ करें, वरना वाइट नमक भी यूज़ कर सकते हैं। नमक भी आप बाद में बनाते हुए डाल सकते हैं। इसी के साथ ये लिया आधा नींबू। तो नींबू का रस भी इस स्टेज पर मैं इसके अंदर डाल दूँगी। जो नींबू है ये यहाँ पे मैं सिर्फ आधा ही डाल रही हूँ, क्योंकि एक तो चीनी को क्रिस्टलाइज नहीं करेगा, जमने नहीं देगा, इसलिए हमने यहाँ पे आधा नींबू का यूज़ किया है। अब इस सिरप को हम दोबारा से उबालेंगे। अब हम तब तक उबालेंगे जब तक ये आधा ना रह जाए। और गैस को यहाँ पे मैं लो टू मीडियम रखूँगी, बीच बीच में हम इसे हिलाते भी रहेंगे। तो 8 से 9 मिनट इस तक को उबालने में हमें लग जाता है, तभी जो मसाले की जो खुशबू है वो इस सिरप के अंदर बहुत अच्छे से आएगी। तो आप देख रहे हैं उसके बाद भी 3-4 मिनट और हो गए थे इसे उबलते हुए, और अब ये जो सिरप है वो बिल्कुल आधा रह गया है उबलते हुए। इस स्टेज पे हम गैस को बंद कर देंगे। आप देख रहे हैं स्पैचुला में भी ये लग रहा है और चिपचिपा सा ये सिरप बनकर तैयार है कि ये बूंद बूंद करके गिर रहा है। बाकी ये ठंडा होने के बाद भी थोड़ा सा थिक हो जाता है। तो अब ये जो सिरप हमारा जो बनकर तैयार हो उसे हम छान लेंगे। तो हमें इसे छानते हुए भी ये ध्यान रखना कि इसके अंदर जितने भी जो मसाले हैं, कढ़ाई में भी जो मसाले लगे हुए हैं उसे भी इससे उतार लेंगे, क्योंकि इसके अंदर भी हमारा बहुत सारा सिरप या पानी है। और बिल्कुल जितने भी मसाले इनको बहुत अच्छे से दबाते हुए इसका जितना भी सिरप है वो निकाल लेंगे। बिल्कुल हमें मसालों में से जितना भी सिरप है वो निकाल लेना है, दबा दबा के इसको मसाले को। और उसके बाद हम सिरप को होने देंगे ठंडा, और उसके बाद बनाएंगे हम इससे ड्रिंक। तो देख रहे हैं आप, मैंने बिल्कुल दबाते हुए इसका जो सिरप है वो पूरा मसालों में से निकाल लिया है। अब सिरप को हम ठंडा होने देंगे।
तो सिरप अब ठंडा हो गया। इसके साथ ही मैंने लिए 2 ग्लास। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ jeera Soda और जीरा नींबू पानी। आप चाहें तो इसे इनो के साथ भी बना सकते हैं, पर अभी मेरे पास इनो नहीं है। तो दोनों ग्लास में मैंने 2-2 चम्मच जो है वो सिरप डाल दिया है। तो एक ग्लास में हम सोडे के साथ बना रहे हैं, दूसरा हम jeera pani नींबू के साथ बना रहे हैं। तो एक ग्लास के अंदर मैं डाल दूँगी सोडा। तो एक ग्लास में मैंने सोडा मिक्स कर दिया है और दूसरे ग्लास में हम डालेंगे पानी और एक चम्मच की हेल्प से इन्हें अच्छे से कर लेंगे मिक्स। तो जो पानी वाला सिरप था उसके अंदर मैंने नींबू भी डाल दिया। आप चाहे तो सोडे वाले में भी नींबू मिक्स करके पी सकते हैं अगर आपको टेस्ट अच्छा लगता है। अब इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने यहाँ पे सिर्फ पानी वाले में नींबू पानी, जीरा नींबू पानी वाले में ही डाला नींबू। तो आप ये देख रहे हैं मेरे पास ये पुदीना पत्ती, सूखी हुई पुदीना पत्ती जिन्हें मैंने क्रश कर लिया। तो थोड़ा सा पुदीना पाउडर भी हम डाल देंगे। अगर आपके पास यहाँ पे फ्रेश वाला पुदीना तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास फ्रेश नहीं था तो मैंने पाउडर का यूज़ किया है। ऊपर से मैं डाल दूँगी कुछ आइस क्यूब्स, क्योंकि जो ड्रिंक का ठंडा ही अच्छा लगता है पीने में। तो मार्केट में ये बहुत सारे जीरा सोडा कई कंपनियों के मिलते हैं, पर हमें नहीं पता वो कैसे बना हो, तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। अगर आप ये वाला सिरप एक बार घर में बना के देखेंगे तो बहुत ही बढ़िया, टेस्टी और Refreshing सा, और हमें पता भी है कि हमने इसमें क्या क्या चीज़ें मिक्स की हैं। बहुत ही स्वाद ये जो है जीरा सोडा बनकर तैयार होता है। और इस त्योहारी सीजन में आप इसे पहले से बना के रख लीजिए। कभी भी कुछ Refreshing सा पीने का मन करे या कुछ हैवी लगे तो आप इस सिरप को फटाफट से 1 मिनट में 2 मिनट में बनाकर पी सकते हैं। थोड़ा सा मैंने इसे नींबू से कर दिया गार्निश। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो like and subscribe my channel. Thank you.